हेलो व्यूवर्स मेरा नाम है रोहित और स्वागत है आपका नरेटर बड़ी पर आज की इस वीडियो में मिल लेके आया हूँ 2011 में रिलीज हुई मुवी त्री मस्कीटियर्स तो खानी कुछ ऐसे शुरू होती है कि 17th century में फ्रांस के जो राजा हैं उनकी हत्या कर दी गई थी और शके बाद जो उनके राजकुमार थे उनको राजा बनना पड़ा क्योंकि उनके पिता की हत्या हो गई थी और अब यहाँ पर राजा लुईस के पास काडिनल और उसकी आर्मी थी कार्डिनल मतलब की एक high level के priest होते हैं और वो priest पूरी army को control करते थे एक तरह से आप सेनापती कह सकते हैं कहानी समझने में आसान हो इसलिए हम कार्डिनल को priest बोलेंगे इस movie में तो movie के शुरुवात में ही दिखाया जाता है कि Venice जो की Italy में एक शहर है वहाँ पर firework हो रहा होता है celebration हो रहा होता है और Venice जो शहर है उसमें शहर के बीच में से ही canals मतलब की छोटी छोटी water streams जो है निकलती हैं तो हर गर के आगे और पीछे से canals होती हैं तो यहाँ पर लोग boat के थूरू travel करते हैं यहाँ पर सडके कम पानी की canals जादा है तो यहाँ पर एक soldier खड़ा होता है एक palace के बाहर और पहरा दे रहा होता है तब ही पानी के अंदर से एक आदमी निकलता है और वो soldier को मार गिराता है उसके पीछे से और भी soldiers आते हैं लेकिन वो आदमी उन soldier को भी मार गिराता है फिर वो आदमी अपने चेहरे से मास्क खटाता है तो उसके बाद पता लगता है कि जो थ्री musketeers हैं उन में से ये पहला musketeers है एथोस एथोस यहाँ पर काम कर रहा होता है अपनी girlfriend के साथ और उसकी girlfriend का नाम होता है मिलेडी एथोस और मिलेडी जिस काम के लिए यहाँ पर आते हैं उस काम के लिए एक चाबी की जरूरत होती है और वो चाबी मिलेडी के पास है इसके बाद दूसरा सीन दिखाया जाता है जिसमें की एक आदमी बहुत उची को एक चाबी देता है और इस आदमी का नाम होता है अरैमिस अरैमिस भी थ्री मस्कीटियस में से दूसरा मस्कीटियर है तो आप नाम याद रखेगा मूवी में आगे बढ़ते वक्त तीसरे सीन में दिखाया जाता है कि एक आदमी को चेन से बांदा हुआ है और इसके सामने जो जेलर है वो आता है और पूछता है कि बताओ अपने साथियों के बारे में कि तुमारे बाकी साथि कहां पर है तो वो बोलता है कि मैं कुछ नहीं बताऊंगा और तुमने मुझे नहीं पकड़ा है मैं यहां खुद अपनी मर्जी से तुमारे सामने आया हूँ तो इस कैदी का नाम होता है पौर्थोस पौर्थोस एक बहुत लंबा जोड़ा आदमी होता है पौर्थोस जिन जंजीरों से बंदा होता है उन जंजीरों को तोड़ देता है और सेम उनी जनजीरों से जो जेलर होता है उसको लपेट देता है उसको कैद कर देता है फिर इसके बाद पौॉर्थोस, रमिस और एथोस और मिलेडी चारों लोग मिलकर एक कमरे में जाते हैं और उस कमरे में दरसल वो एक चीज के लिए आते हैं वो है एक नक्षा या फिर एक डिजाइन आप कह सकते हैं और ये डिजाइन बहुत बड़े आर्टिस्ट दविंची ने डिजाइन किया था और इस डिजाइन को चुपा के रखा गया था एक खुफिया तिजोरी के अंदर और उस तिजोरी को खोलने का जरिया वही था जो चाबिया जो चाबिया इन चा या मशाले अपने आप जल जाती है पॉर्थोज आगे बढ़ने की कोशिश करता है लेकिन एथोज उसको रोक लेता है कि ये इतना आसान नहीं है जितना दिख रहा है अंदर जाने के लिए रास्ता सेफ है उतना आसान नहीं है जितना दिखता है लेकिन यहां पर मिलेडी के दिमाग में कुछ अचानक से चलता है और वो अंदर गुफा के अंदर बढ़ने लगती है और सभी हतियारों से बचते बचाते वो फाइनली वहां पहुंच जाती है जहां पर वो डिजाइन रखा होता है जिसके लिए चारों यहां पर आते हैं अपनी जान को दाव पे लगाके पीछे से जेलर भी अपनी पूरी सेना को लेके आ जाता है तब तक मिलेडी उस डिजाइन को ढूंठती है और वो पेपर उसको मिल जाता है चारो यहाँ पर गबरा जाते हैं कि अब वो लोग कैसे बाहर निकलेंगे यहाँ पर एतोस बोलता है कि मैं इस छट को डाइनमाइट से उड़ा देता हूँ और वो ऐसा ही करता है छट को डाइनमाइट से उड़ा देता है अब क्योंकि यहां पर पूरी जो गलियां है वो पानी से भरी हुई है जैसे ही वो डाइनामाइट से छट को उडाता है जो गलियों का पानी है वो अंदर आने लगता है और गुफा बिल्कुल नीचे होती है गली के अंदर जिस पे पूरा पानी भरा होता है वोग पानी पूरा गुफा के अंदर चला जाता है और जो डाइनमाइट की वज़ा से जो छेद होता है उस गुफा में उससे चारो बाहर आ जाते हैं अगले सीन में दिखाया जाता है कि ये चारो बाते कर रहे होते हैं कि ये जो मैप हमें मिला है जो डिजाइन हमें मिला है इसका करना क्या है तो यहाँ पर मिलेडी बोलती है कि मुझे माफ करना कि मुझे इस मैप की इस डिजाइन की जो कीमत है किसी और ने जादा दी है तो इ दरसल ये इंग्लैंड का राजा है और इसका नाम है बकिंगम, बकिंगम ने ही मिलेडी को काम दिया था कि तुम थ्री मस्कीटियर्स को धोका दे कर मेरे लिए वो डिजाइन लेके आओ और उसके बदले में मैं तुमें बहुत सारा पैसा दूँगा, जिस डिजाइन के पीछ ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, ये सीक रहे होते हैं तलवार बाजी, यहां पर बेटा कुछ ऐसा दाव चलता है कि वो अपने पिता को तलवार बाजी में हरा देता है, तो यहां पर पिता खुश होता है और बोलता है कि ये तलवार जो हमारी है, ये पुर्गों की तलवार है इसके तुम हगदार हो ये तलवार तुम अपने पास रखो तो ये जो लड़का है इस लड़के का नाम होता है दार्थेरियन दार्थेरियन को उसके पिता बोलते हैं कि ये हमारी पुर्गों की तलवार है इसको आप अपने पास रखो दार्थेरियन को उसकी माँ और पिता दोनों विदा करते हैं और बोलते हैं कि जाओ और ये दुनिया पूरी जाके देखो कि ये दुनिया कैसी है दार्थेरियन वहाँ से चलायाता है उसके तीन दिन बाद दार्थेरियन एक जगा पर पहुंचता है और इस जगापर वो कुछ खाने पेने के लिए रुखता है लेकिन वहाँ पर उसकी मुलाकात होती है रशफोर्ड से रशफोर्ड ये आदमी है जिसकी एक आँख पर एक पट्टा लगा हुआ है रशफोर्ड यहाँ पर गार्ड्स का कैप्टन है तो रशफोर्ड और दार्थिरियन के बीच में थोड़ी सी बहस होती है और यहाँ पर रशफोर्ड और उसके साथी दार्थिरियन को नीचे जमीन पर गिरा देते हैं लेकिन थोड़ी देर में मिलेडी सामने आती है और दार्थिरियन को बचा लेती है अगले सीन में दिखाय करेंगे फिर दार्थेरियन थोड़ा सा आगे बढ़ता है उसके बाद उसकी टकर होती है पौर्थोस से पौर्थोस से भी उसकी बहस होती है और वो पौर्थोस को बोलता है कि तुम मुझे एक बजे मिलो चौक पर और इसके बाद हम इस बहस को खतम करेंगे दार्थेरियन थ बहस को हम वहाँ पर खतम करेंगे तो तीनों लोगों को वो अलगलग टाइम देता है एक को बारा बजे, एक को एक बजे और एक को दो बजे बिल्कुल बताय हुए टाइम के हिसाब से एथोस बारा बजे उस चौक पर पहुंच जाता है और दार्थेरियन से लड़ने को तयार होता है लेकिन अरैमिस और पोर्थोस भी वहाँ पर उसी वक्त पहुंच जाते हैं और बोलते हैं कि इस लड़के ने हम लोगों को भी यहाँ पर लड़ने के लिए बुलाया है यहाँ पर यह तिनों उस लड़के से पूछते है कि तुम कौन हो और हमसे क्यों लड़ना चाहते हो जितनी देर में बाते कर रहे होते हैं पीछे से एक सैनिक आता है और वो सैनिक उनको रोग देता है कि तुम यहाँ पर लड़ाई नहीं कर सकते और देखते ही देखते हैं वहाँ पर 30-40 सैनिक और आ जाते हैं इन सभी सैनिक का कैप्टन होता है रशफोर्ड रशफोर्ड तीनो मस्कीटियर्स से बोलता है कि तुम मस्कीटियर्स मेरे साथ चलो क्योंकि यहाँ पर लड़ नहीं सकते हो तुम और तुम्हें यहाँ से जेल म ले जाया जाएगा तो दार्थेरियन बोलता है तीनों मस्कीटियर्स को कि तुम थ्री मस्कीटियर्स हो तुम इस तरह से हार नहीं मान सकते हो तुम इस कैप्टन के सामने इतनी आसानी से हार नहीं मान सकते तीनों मस्कीटियर्स बोलते हैं कि वो काम हम छोड़ चुके हैं बहुत जारा जोश है और उस लड़के के जोश को देखकर तीनों मस्कीटियर्स में भी जोश आ जाता है और वो भी सेनिकों से लड़ना शुरू कर देते हैं। देखते ही देखते हैं ये चारों लोग 40 सेनिकों के उपर भारी पड़ने लगते हैं। और साइड में खड़ियों कि लड़की सारी लड़ाई देख रही होते हैं इस लड़की का नाम होता है Constance और ये देखते हैं कि ये लड़का कितनी बहादुरी से इन सेनिकों का मुकाबला कर रहा है। दार्थेरियन कॉंस्टेंस के पास आता है और उसके उसका नाम पुछता है, पुछता है कि तुम कहां रहती हो, कॉंस्टेंस बोलती है कि तुम बहुत बहुत बहादूर हो और बहुत अच्छे से लड़ते हो तुम, थोड़ी देर में सारे सैनिक वहाँ से भाग जाते हैं, और सब लोग आसपास के लोग चिलाने लगते हैं त्री मस्कीटियर्स त्री मस्कीटियर्स त्री मस्कीटियर्स त्री मस्कीटियर्स त्री मस्कीटियर्स त्री मस्कीटियर्स को बहुत प्राउड फील होता है कि उन्होंने बहुत टाइम बाद उठाई है और बहुत टाइम मैं शामिल होने आया हूँ मुझे मेरे पिता ने बहुत अच्छी तलवार बाजी सिकाई है और मैं जानता हूँ कि आप लोग भी बहुत बहादूर लोग है जैसे आप काम करते हैं वैसे मैं काम करना चाहता हूँ तीनो मस्कीटियर्स दार्थिरियन को अपने साथ रख लेते हैं कुछ टाइम के लिए अगले सीन में दिखाया जाता है कि किंग लुईस और प्रीस्ट बैटकर चेस खेल रहे होते हैं और वो इस बारे में बात कर रहे होते हैं कि थ्री मस्कीटियर्स ने फिर से कानून तोड़ा है तो किंग लुईस आदेश देते हैं कि थ्री मस्कीटियर्स को यहाँ पर बुलाया जाए हैं जो कि 4 लोग 40 लोगों के उपर भारी पड़ जाते हैं तब ही वहाँ पर क्वीन आते हैं और क्वीन भी सेम वही बात बोलती है कि तुम लोग बहुत बहादूर हो और तुम लोगों के लिए हम नए कपड़े बनवाएंगे और तुम लोग हमारे राज्ये की शान हो। कॉंस्टेंस राणी की एक सीविका होती है तो वो भी इसी महल में रहती है लेकिन प्रीस्ट को ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि राजा ने और राणी ने मस्कीटियर्स की इतनी तारीफ की है क्योंकि उन् कि अचानक से हवा में कोई उड़ती वी चीज आती है सब लोग उसको देख के बहुत है रान ओ जाते हैं और ये होता है ایک एयर सिप जो कि हवा में उड़ रहा होता है दिखने में एक यह नाओ की तरह होता है लेकिन ये हवा में उड़ता है एयर सिप में से बाकिंगम उतर जो कि England के राजा है और Buckingham की इस एर शिप को देखकर King Lewis जलते हैं कि ऐसी सेम शिप मेरे पास भी होनी चाहिए यहाँ पर Buckingham की नजर पड़ती है Three Musketiers और Darthirian के उपर Buckingham बोलता है कि हम लोग पहले भी मिल चुके हैं और जब हम पहले मिले थे तब भी तुम इसी तरह से मेरे सामने घुटनों पे जुके हुए थे तो यहाँ पर Athos बोलता है कि अगली बार ऐसा नहीं होगा अगली बार हम घुटनों पे नहीं होगे Priest यहाँ पर Buckingham को समझाते हैं कि किस तरह से England की सेना France के उपर कबजा कर सकती है अगले सीन में दिखाते हैं कि जो मिलेडी है वो कुछ सैनिको को मार कर Queen के कमरे में घुषती है और Queen के कमरे में घुषने के बाद वो कुछ letters Queen के एक ड्रॉर में रख देती है और वो letters drawer में रखने के बाद Queen का एक diamond का हार होता है वो diamond का हार भी चुरा लेती है क्योंकि यहाँ पर बहुत high security system लगा वा था जिसकी वज़ा से इसको चुराना बहुत मुश्किल था लेकिन मिलेडी इस diamond के necklace को चुरा लेती है और यह necklace चुराने के बाद Buckingham और मिलेडी दोनों उस airship में उड़कर England वापिस चले आते हैं अगले scene में दिखाया जाता है कि King Lewis को वो letters मिलते हैं जो कि मिलेडी ने Queen के कमरे में रखे थे और वो priest के साथ बात करते हैं कि यह मुझे letters मिले हैं और King Lewis बोलते हैं कि इस letter में लिखा हुआ है कि Buckingham और Queen दोनों आपस में प्यार करते हैं और Queen ने जो उनका hero का हार है वो Buckingham को दे दिया है अपने प्यार की निशानी की तरह तो यहाँ पर priest King Lewis को सला देते हैं कि तुम Queen को बोलो कि दो दिन बाद हम एक party रख रहे हैं उस party में तुमें वो हार पहनना है दो दिन बाद एक party होने वाली है ये news Queen तक पहुँचती है और Queen को पता लगता है कि King की फरमाईश है कि उनको वो हार पहनना है Queen Constance को बोलती है कि जाओ मेरे लिए वो हार लेके आओ Constance उस जगा पर जाती है और देखती है कि हार अपनी जगा पर नहीं है और वो बाग कर वापिस जाती है Queen को पताती है कि वो हार अपनी जगा पर नहीं है यहाँ पर Queen बहुत परेशान हो जाती है और बोलती है कि अब मैं क्या करूंगी अगर वो हार पार्टी में मैंने नहीं पहना तो यहाँ पर King समझेंगे कि वो हार मैंने Buckingham को दे दिया है Constance रानी से बोलती है कि आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है मैं कुछ लोगों को जानती हूँ जो इस हार को आपके लिए वापिस लेके आ सकते हैं Constance अंदेरें अंदेरें में ही जाती है और Three Musketeers के पास जाती है जहां उसको दार्थेरियन फिर से मिलता है और दार्थेरियन को वो पूरी कहानी समझाती है कि किस तरह से उनका हार वहाँ से चोरी हो गया है और किस वज़ा से उनको वो हार वापिस चाहिए दार्थेरियन और थ्री मस्कीटियर्स क्योंकि ये बात होती है क्वीन की इज़त की इसलिए वो इस काम को करने को तयार हो जाते हैं तो ये तीनों मस्कीटियर्स और दार्थेरियन यहां से निकलने को तयार होते हैं इंगलेंड के लिए लेकिन यहाँ पर रश फोर्ड और उसकी सेना त्री मस्कीटियर्स और दार्थेरियन का इंतजार कर रही होती है ताकि वो यहाँ से बाहर ना जा पाएं तबी कॉंस्टेंस बोलती है कि मैं इन सब लोगों का ध्यान बटकाती हूँ और तुम लोग यहाँ से निकल जाओ कॉंस्टेंस दार्थेरियन की कैप और उसका ओवर कोट लेकर गोड़े पर बैट कर वहाँ से निकल जाती है और सबी लोग सोचते हैं कि घोडे पर जो जा रहा है इनसान वो दार्थेरियन है लेकिन असल में वो कॉंस्टेंस होती है तो यहां से दार्थेरियन और तीनो मस्कीटियर्स शिप में बैट जाते हैं और यहां पर शिप में वो डिसकस करते हैं कि किस तरह से बकिंगम के पैलेस के अंदर उनको जाना है दार्थेरियन बकिंगम पैलस के अंदर घुज जाता है और जो सैनिक होते हैं बकिंगम के वो दार्थेरियन को चारों तरफ से घेर लेते हैं मिलेडी बकिंगम को बताती है कि अभी यहां पर सिर्फ दर्थेरियन आया है बाकी तीनों मस्कीटियर्स भी आश पास ही होंगे सैनिक दर्थेरियन को पगड़ के लेके आते हैं बकिंगम के सामने बकिंगम दार्थेरियन से पूछता है कि अपना प्लैन बताओ कि तुम किस तरह से यहां से बाहर निकलने वाले हो दार्थेरियन बोलता है जरा खिड़की से बाहर तो जाको जैसे ही बकिंगम खिड़की से बाहर जाकता है तो पता लगता है कि बाहर जो उसका एर शिप होता है वो हाईजैक कर लिया है तीनों मस्कीडियर्स ने इस शिप के उपर बहुत सारे हतियार होते हैं सभी हतियारों को इस्तमाल करते हैं तीनों मस्कीटियर्स और दार्थेरियन को वहां से निकाल ले जाते हैं दार्थेरियन बताता है कि हीरो का हार वहां अंदर नहीं था तो यहाँ पर एथोस बोलता है कि हीरो का हार मिलेडी ने जरूर अपने पास ही रखा होगा हीरो कहार मिलेडी के पास ही होता है अब क्योंकि दार्थेरिन और थ्री मस्कीटियर्स के पास बकिंगम का एरशिप है तो वो हवा में उड़ रहे होते हैं और यहाँ पर मिलेडी की घोड़ा गाड़ी को वो हवा में उड़ा लेते हैं और मिलेडी उनके कबजे में हो जाती है मिलेडी से वो जो हीरो का हार होता है वो छीन लेते हैं अब क्योंकि मूवी के शुरुवात में ही दिखाया गया था कि मिलेडी ने ट्री मस्कीटियर्स को धोका दिया था और एथोज वो इंसान था जो कि मिलेडी से प्यार करता था तो एथोज यहाँ पर मिलेडी को गोली मारने के लिए ready होता है लेकिन उससे पहले ही मिलेडी उस airship से नीचे कूच जाती है अगले सीन में किंग लुईस वही सेम बात अपनी रानी को याद दिलाने जाता है कि आने वाले दो दिन में एक पार्टी है और उस पार्टी में तुमें तुमें वही सेम हीरो का हार पहनना है जो कि मैंने तुमें दिया था रश्वोर्ड के कबजे में होती है Constance और रश्वोर्ड थ्री मस्कीटियर्स को बोलता है कि तुम मुझे वो हीरो का हार वापिस दे दो और मैं यहां से Constance को तुम्हें वापिस लोटा दूँगा तो इस सब लोग यहां पर इस Agreement पर राजी हो जाते हैं और वहां से Constance को छोड़ दिया जाता है और यहां से दार्थेरियन हीरो का हार लेकर रश्वोर्ड के पास चला जाता है रश्वोर्ड दार्थेरियन को बोलता है कि तुम बहुत मासूम हो और इतना बोलने के बाद ही रश्वोर्ड हमला कर देता है थ्री मस्कीटियर्स के एर शिप के उपर क्योंकि Three Musketeers का Air Ship बहुत छोटा होता है रश्वोड के शिप के मुकाबले और उसमें हतियार भी कम होते हैं इस वज़ा से यहां पर रश्वोड का शिप बहुत भारी पढ़ रहा होता है Three Musketeers के शिप के उपर तो यहां पर Three Musketeers को लड़ाई में फायदा होता है और वो अपने सारे हतियार इस्तमाल करते हैं रश्वोड के शिप के उपर रश्वोड का शिप बहुत बुरी तरह डैमेज हो जाता है और उसकी हवा जो होती है वो निकलने लगती है दीरे दीरे वो शिप नीचे जाने लगता है और एक बिल्डिंग से जाके टकरा जाता है और उस बिल्डिंग के उपर गिर जाता है क्योंकि rushford का ship उस building के उपर अटका हुआ है तो three mosquitoes भी अपना ship पीछे से लेके आते हैं और rushford की ship के उपर फिर से एक टक्कर मारते हैं ताकि वो उस building से नीचे गिर जाए लेकिन दोनों ही ship में से कोई भी ship नीचे नहीं गिरता है यहाँ पे आमना सामना होता है रशफोर्ड और दार्थेरियन का, रशफोर्ड और दार्थेरियन दोनों ही बहुत अच्छे तलवार बाज हैं, दोनों ही काफी देर तक एक दूसरे का मुकाबला करते हैं, लेकिन फाइनली किसी तरह दार्थेरियन रशफोर्ड को तलवार ब किटियर से पूछते हैं कि इस एरशिप की ऐसी हालत कैसे हुई तो वो पूरी कहानी बताते हैं किस तरह से वो बकिंगम से इस एरशिप को लेके आए हैं और किस तरह से उन्होंने बकिंगम के साथ लड़ाई की किंग लुईस यहाँ पर बहुत खुश होते हैं और पीछे से कॉंस्टेंस और रानी भी आती है और रानी के गले में वो हार देखकर किंग लुईस खुश हो जाते हैं कॉंस्टेंस यहाँ पर दार्थिरियन को धन्यवाद बोलती है कि तुम रानी का हार मेरे कहने पर वापिस लेके आए और यहाँ पर रानी की इज़त बच गई Constance यहाँ पर दार्थिरियन को पसंद करने लगती है और दार्थिरियन तो Constance को पहले से ही पसंद करता है तो एक तरह से मूवी की हैपी एंडिंग कहा जा सकता है इसको यहाँ पर यह मूवी एंड होते होते यहाँ पर इस मूवी का नाम थ्री मस्कीटियर्स ना होकर फोर मस्कीटियर्स कहा जा सकता है मस्कीटियर्स की टीम में दार्थीरेन शामिल हो गया है अब अगर आप सोच रहे हैं कि यहाँ पर मूवी खतम हो गई है तो मूवी यहाँ पर खतम नहीं हुई है आगले सीन में दिखाया गया है कि बकिंगम अपनी पूरी इंगलेंड की सेना फ्रांस की तरफ लेके बढ़ रहा होता है फ्रांस के उपर हमला करने के लिए क्योंकि वो थ्री मस्कीटियर्स से हार चुका होता है जिसकी वज़ा से वो बहुत गुसे में होता है और मिलेडी जो की थ्री मस्कीटियर्स के एर शिप से नीचे कूद गई थी और पानी में गिर गई थी बकिंगम उसको भी पानी से बचा लेता है तो ये थी पूरी कहानी आज की मूवी की आप मुझे कमेंट में लिखके बता सकते हैं कि इस मूवी का सबसे अच्छा पार्ट आपको कौन सा लगा और नरेटर बड़ी पर आप नेक्स्ट किस मूवी की कहानी देखना चाहते हैं ये भी आप कमेंट में लिख सकते हैं अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेर कीजिए फैमिली के साथ शेर कीजिए और आगे भी ऐसे ही इंटरस्टिंग मूवी की कहानी देखने के लिए नरेटर बड़ी को सबस्क्राइब कीजिए थैंक ये वर वाजिए